और चलिए अब बात करते हैं आफत की। तो प्रदेश में एक बार फिर से आफत आएगी। मौसम विभाग के मुताबिक आने वाले 24 घंटे प्रदेशवासियों को खासा सतर्क रहना होगा। तो विभाग ने एक बार फिर से उत्तरी राजस्थान में तेज आंधी तूफान की चेतावनी जारी की है।
प्रदेश आंधी तूफान का कहर एक बार देख चुका है। अब तक प्रदेश में आंधी तूफान से तीन दर्जन से अधिक लोगों की मौत हो चुकी है और करीब 200 से अधिक लोग घायल हैं। लेकिन मौसम विभाग की माने तो मौसम का आतंक अभी खत्म नहीं हुआ है। प्रदेश में आने वाले 24 घंटे और भी भयानक साबित हो सकते हैं। मौसम वैज्ञानिकों के अनुसार पश्चिमी विक्षोभ और हीट वेव के चलते आंधी तूफान राजस्थान समेत अन्य राज्यों में भी सक्रिय है।
आज की चार तारीख के लिए हमने जो है ईस्ट राजस्थान के अंदर थंडरस्टॉर्म विथ गस्टी विंड्स की आइसोलेटेड प्लेसेस पे हमने वार्निंग दी है और साथ में वेस्ट राजस्थान में thunderstorm with Dust Storm की प्रोबेबिलिटी है। और जो पाँच तारीख है उसके अंदर heat wave conditions at some pockets in west Rajasthan की अभी हम वार्निंग इशू कर रहे हैं।
पिछले दिनों आए अंधड़ के लिए आपदा प्रबंधन मंत्री गुलाबचंद कटारिया मौसम विभाग को जिम्मेदार ठहरा रहे हैं। वहीं मौसम विभाग के अधिकारी पूरे मामले पर अधिकारियों की सुस्त कार्यशैली को जिम्मेदार ठहरा रहे हैं। जयपुर मौसम केंद्र के निदेशक का कहना है कि मौसम में हुए परिवर्तन की हर ताजा अपडेट को वेबसाइट पर अपलोड किया जाता है, लेकिन इस वेबसाइट को किसी ने देखा ही नहीं और इसी के चलते आंधी तूफान ने तीन दर्जन से ज्यादा लोगों की जान ले ली है।
क्योंकि website is open to all, it is to the public only. ये वेबसाइट्स आप लोगों के लिए ही बनाई गई है ताकि आप लोग इसको विजिट कीजिए। यहाँ पे जो वार्निंग्स है, और अगर आपको कोई चीज़ यहाँ नहीं मिल पाती है, अगर आप कोई अपडेट्स नहीं देख पा रहे हैं तो you are free to call us. अगर आप हमारे यहाँ पे जो हमारे ऑफिस नंबर्स हैं, कॉन्टैक्ट नंबर्स हमारी वेबसाइट्स पे मौजूद हैं, आप वहाँ पे कॉल करके पूछेंगे तो भी आपको प्रॉपर रिस्पांस डीओ से मिलेगा।
वहीं मौसम विज्ञान केंद्र में मौसम की जानकारी देने वाले रडार पिछले 10 दिन से खराब हैं। ऐसे में मौसम वैज्ञानिक अब लगातार वेबसाइट के माध्यम से चेतावनी जारी कर अपडेट देने में लगे हैं। Smit Paliwal, first India news, Jaipur.